स्टूडेंट्स यह वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत लाबदाइक रहेगा जिन्होंने अपनी मास्टर डीगरी कर ली है या वो कर रहे हैं इसके बाद वो या तो पीएसटी करना चाहते हैं या फिर वो एसिस्टेंट प्रोफेसर कोलेजिज या यूनिस्टीज में लगना चाहते हैं उनके लिए काफी महत्व पूर्ण है अभी देखे यूजी सी ने अभी नई गाइडलाइन चाहरी की है 27 मार्च 2024 के को और ये गाइडलाइन इसके बाद जून 2024 में भी यूजी सी नेट का एक्जाम होना है उसके लिए और उसके बाद के एक्जाम के लिए वैलिड रहेगा इसमें जो नई एजुकेशन पॉलिशी 2020 है उसी के अनुरू बनाने का इसमें प्रयास किया गया है तो इसके लिए क्या क्या चीज़ें आएगी कैसे हम फॉर्म फिलप करेंगे इसमें आप थोड़ा सा ध्यान से इसको देख लें इसमें तीन कटेग और ये जो वैलिड रहेगा ये जून 2024 से लेकर आगे तक के लिए वैलिड रहेगा तो कटेगरी फर्स्ट में देखी का क्या होगा तीन कटेगरी ये कटेगरी फर्स्ट येदि आप चूज करते हैं तो आप पिएचडी एडमिसन के लिए भी इलिजिबल रहेंगे जे तो जो इसमें जो चेंज किया गया मुख्य चेंज किया गया काफी बढ़िया है ये प्रिवर्तन काफी बढ़िया किया गया है पिएचडी का किया गया है पहले इससे पहले मतलब अब तक क्या होता था जो यूनिस्टीज है वो टेस्ट कंडेक्ट करती थी एंट्रेंस टे होगा उसी के स्कोर के बेस पर पीजडी में दाखिला दिया जाएगा तो ये बहुत इंपोर्टेंट है यहां पर समझना अब हम कौन सा कटेगरी फिल अप करें तो यहां पर सबसे पहले हम यह समझेंगे जैसे तीन कटेगरी यहां पर दे गई है और एक इसमें उप्सन मदिक उसकी ऐस हो गई है तो वो कटेगरी फरस्ट में नहीं जा सकता क्योंकि कटेगरी फरस्ट में क्या लिका हुआ है eligible for admission to PhD with JRF तो उसका JRF तो valid नहीं होगा तो JRF valid नहीं होगा तो इसका मतलब उसे without JRF वाड़े में जाना पड़ेगा और without JRF वाड़े में जाएगा तो फिर उसे category number 2 चूज करना पड़ेगा जिसकी age है वो JRF की UGC guidelines के अंसार age limit cross कर चुका है यदि कोई बच्चा तो वो फिर category 2 में जाएगा अब category 2 में क्या होगा वो PhD के लिए तो eligible रही रहेगा यदि उसका clear हो जाता है तो इसके साथ साथ college में professor लगने के लिए भी वो assistant professor लगने के लिए वो eligible रहेगा तो फिर category 1 कूँज करेंगे जिनकी age 30 साल से कम है वो सभी बच्चे category 1 ही चूज करेंगे क्योंकि वो PhD में admission लेना चाहें चाहें नहीं लेना चाहें लेकिन एक score तो उनका बनेगा scholarship लेना चाहें चाहें नहीं चाहें लेकिन यदि जारफ के लिए रो जाता है तो उनको extra benefit रहेगा और college के लिए वो eligible रही रहेंगे तो इसका मतलब जिनकी age 30 years से कम है वो category 1 चूज करेंगे और जिनकी age 30 years से अधिक है जो जियरफ के लिए valid age उनकी निकल चुकी है तो वो category 2 चूज करेंगे तीसरी category में आप कौन जाएंगे अब तीसरी category आप ध्यान से समझेगा eligible for admission to PhD program only not for award of जियरफ और appointing as an assistant professor भी इससे assistant professor भी नहीं लग सकते इससे जियरफ भी नहीं निकलेगा आपका केवल PhD admission के लिए है तो ये फिर कौन इलेग, इसमें कौन अपलाई करेगा इसमें केवल वही अपलाई करेंगे जो मान लीजिए वर्तमान में college में लगे हुए हैं या तो assistant professor की post पर है या professor की post पर है या फिर वो university में लगे हुए हैं और non PhD है, वो PhD करना चाहते हैं अब PhD करना चाहते हैं तो वो job में है तो उनको JRF का benefit भी नहीं मिलेगा और दूसरी बात वो पहले से already लगे हुए हैं तो उनने assistant professor के appointment के भी जरूरत नहीं है तो वो कौन सा option opt करेंगे वो category third opt करेंगे एक बार फिर देख लीजिएगा जिनकी age 30 साल से कम है वो category one choose करेंगे जिनकी age 30 साल से अधिक है और जो JRF के लिए उनकी age निकल चुकी है वो category two choose करेंगे और जो already college में लगे हुए हैं प्रोफेसर की पोस्ट पर लगे हुए हैं उनने मात्तर PhD करनी है तो वो category 3 choose करेंगे अब यहां पर एक question और यहां पर होना चाहिए अब मान लीजे जून 2024 में किसी बच्चे ने यह category 3 या category 2 या फिर category A के लिए apply किया और उसका वो clear हो चुका है टेस्ट अब वो PhD में अडमिसन लेना चाहता है तो उसका सिरफ एक साल के लिए वो valid रहेगा नेट तो उनका lifetime valid रहेगा assistant professor के लिए appointment रहने के लिए तो उसका lifetime valid रहेगा लेकिन PhD के लिए उनका सिरफ एक साल के लिए validity रहेगी अगले साल उसे फिर दोबारा से वो नेट का exam देना पड़ेगा जैसे मान लीजिए मैं वरतमान में college में लगा हूँ और मुझे PhD करनी है तो नेट तो मेरा पहले से है clear लेकिन मुझे PhD करनी है तो वो पहले वाड़ा नेट मेरा valid नहीं रहेगा इस session में मुझे PhD करनी है तो इस session में मुझे net का आग जान देना पड़ेगा उसके आधार पर जो मेरा score रहेगा जिस university से मैं करना चाहता हूँ उस score के base पर merit बढ़ेगी और उसी के आधार पर जो admission होगा तो जिसका जेरफ कलियर हो जाता है वो फिर university अपने guidelines के अनुसार उसका interview लेती है और पिर उनके पस्चाथ उनका PhD में admission होता है तो clear हुई ये बात है एक बार फिर देख लीजिएगा आपकी age below 30 है तो category 1 opt करेंगे आपकी age more than 30 है जेरफ की age निकल चुकी है तो आप category 2 opt करेंगे पहले से आप assistant professor लगे हुए है और केवल मातर PhD आपका उदेश से है PhD करना चाहते हैं नंबर 3rd opt करेंगे देखेंगे गाइडलाइन इन ही तीन काटेगरी के आधार पर यहां पर और कलियर बताया है यह UGC की गाइडलाइन है अब यहां पर आप देखें determination of eligibility of net for different categories in age summarized below category 1 है हमने आपको पहले ही बताया था जिनकी age below 30 है तो category 1 opt करेगा तो उसका जियारफ भी valid होगा assistant professor के लिए भी eligible है वो और PhD के लिए भी eligible रहेगा यदि आपने category 2 opt की है तो category 2 में आप जियारफ के लिए eligible नहीं रहेंगे क्योंकि आपकी age है वो निकल चुकी है आप more than 30 years हो चुकी है लेकिन आप assistant professor के लिए eligible रहेंगे और PhD के लिए eligible रहेंगे category 3 यदि आपने opt की है तो यहां पर आप देखिएगा यदि category 3 opt की जाती है तो इसमे जियारफ के लिए भी valid नहीं है assistant professor के लिए valid नहीं है ये केवल PhD में admission के लिए valid रहेगा और कितने साल के लिए केवल मात्र एक साल के लिए तो जो टेस्ट आपका clear होता है वो PhD के लिए एक साल के लिए eligible रहेगा और assistant professor के लिए वो lifetime valid रहेगा क्योंकि assistant professor के लिए net clear करने की eligibility age limit नहीं होती age limit नहीं होती वैसे 55% या रिजरो category की 5% है master degree में वो अलग है तो यहाँ पर एक बार फिर category first यदि आप आप opt करते हैं तो तीनों चीजों के लिए eligible हैं लेकिन उसके लिए अपनी age UGC guideline के नुसार देखने पड़ेगी जयराफ के लिए आपकी age बढ़ी है तो आप category 1 opt करेंगे यदि आप पहले सी college में लगे हुए है assistant professor लगे हुए है आपको केवल PhD करनी है तो आप category 3rd opt करेंगे और यदि आपको जो जयराफ की age निकल चुकी है तो आप category 2 opt करेंगे इसको आप ज़्यादा ज़्यादा share कीजिएगा सभी के साथियों के साथ ताकि किसी के कोई problem ना है फिर भी यदि आपके किसी तरह का mind में कोई question है तो आप comment box में लिखकर डालिएगा आपकी समस्या का समाधान करने की पूरी कोसिस की जाएगी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद